नमस्कार दोस्तो बैटन बॉल बड़ी चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे राची टेस्ट रोई शर्मा की चानेक के निती चल तीन स्पिनर और दो पेसर टीम इंडिया की प्लेइंग 11 का खुलासा और मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ है गाइस चैनल पर नए है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना यहां आपको क्रिकेट और स्पोर्ट से जुड़े सारे अपडेट मिलते हैं और गाइस सब्सक्राइब जरूर करना इससे मुझे मोटिवेशन भी मिलता है टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में कुछ बदलाव होते हुए दिखे राची टेस्ट में रोई शर्मा ने एक पुराना फॉर्मूला अपनाया क्या टेस्ट मैच में रोई शर्मा ने तीन स्पिनर जडेजा कुलदीप अश्विन और दो पेसर अकाशदीप मौहमद सिराज के साथ प्लेइंग 11 की गोशनक की है इससे देखा रहा है कि रोई शर्मा ने राच को टेस्ट में जो फॉर्मूला इस्तमाल किया था वही फॉर्मूला राची में भी अपलाई किया है जस्पिर्थ भूमरा की जगा अकाशदीप खेल रहे हैं जीने टेस्ट डेब्यू मिला है अकाशदीप ने बंगाल के घरेलू क्रिकेट में प्रभावशाली परदशन किया है अन्होन 2019 में ही फस्स क्लास लिस्ट A और T20 फॉर्मेट में डेब्यू किया था भूमरा को वर्कलोड मेनेजमेंट के लिए अराम दिया गया है जबकि अकाशदीप का टेस्ट डेब्यू राहूल रेविट के तहत हुआ है अकाशदीप ने अब तक घरेलू क्रिकेट में 104 प्रमुक श्रेणी मैचों में 313 विकेट 42 लिस्ट A मैचों में 42 विकेट और 48 T20 मैचों में 48 विकेट लिये हैं राची टेस्ट के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग 11 ये शस्वी जैसवाल रोई शर्मा शुबमन गिल रजत पाटिदार सरफराज खान रविंद्र जडेजा दुरुव जरेल विकेट कीपर रविचंद्रम अश्विन कुलदीप यादव मोहम्मस सिराज अकाश दीप इंगलेंड की प्लेइंग 11 जैक करकोली बैन डिकेट ओली पोक जोय रूट जोनी बेर स्ट्रोक बैन स्ट्रोक बैन फॉक्स विकेट कीपर रॉम हाटले ओली रोबिंसन जेम्स एंडरसन शोय बशीर इसके अलावा भारत और इंगलेंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज का शेडियूल भी दिया गया है पहला टेस्ट 25 से 29 जनवरी हैदराबाद इंगलेंड ने 28 रनों से जीता दूसरा टेस्ट 2 से 6 फरवरी विशाका पटनम भारत ने 106 रन से जीता तीसरा टेस्ट 15 से 19 फरवरी राजकोट भारत ने 434 रन से जीता चोथा टेस्ट 23 से 27 फरवरी राची पाचवा टेस्ट 7 से 11 मार्च धरमशाला भारत ने 2012 के बाद अपने घर पर किसी भी टेस्ट सीरीज को नहीं हारा है क्या इस अबधी में 47 टेस्ट मैच खेले गए हैं 38 जीते गए हैं गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो